ध्यान देने योग्य बहुत ही अच्छी बातें अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर सुने। नंबर एक, अगर आप अपने पिचके गालों को मोटा करना चाहते हैं तो रोज़ाना एक सेब ज़रूर खाएँ। सेब में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट विटामिन ए, बी और सी होते हैं, जो स्किन के साथ चेहरे का मोटापा बढ़ाते हैं। नंबर दो, जिनका पेट साफ नहीं होता है उनको रात में अजवाइन खा के सोना चाहिए, उससे उनका पेट साफ हो जाएगा, क्योंकि अजवाइन में थाइमोल नामक तत्व पाया जाता है जो पेट साफ करने में मदद करता है। नंबर तीन, प्रेगनेंसी में महिलाओं को दूध में काजू, किशमिश, बादाम, छुआरा मिलाकर खाने से बच्चा स्वस्थ होगा। नंबर चार, बालों में कड़ी पत्ते का तेल लगाने से बाल काले, घने और लंबे हो जाते हैं। नंबर पाँच, अदरक का पानी पीने से खून साफ होता है और चेहरे पर चमक आती है। साथ ही यह स्किन इन्फेक्शन की समस्या को भी दूर करता है। नंबर छः, जो औरतें नरम और फूली हुई रोटी खाती हैं उनको कमर दर्द की शिकायत नहीं होती है। नंबर सात, अंडे में नींबू का रस मिलाकर बालों में लगाने से बाल शाइन करते हैं। नंबर आठ, अगर आपका बच्चा अक्सर दूध पीने के लिए नखरे करता है तो आप उसे दलिया खिला सकते हैं। ये एनर्जी का बड़ा स्रोत है जो उन्हें दिन भर भरा हुआ महसूस कराता है। इसे पचने में भी ज़्यादा समय लगता है। नंबर नौ, अगर आपके पैरों में दर्द रहता है तो सरसों के तेल को हल्का गर्म करके पैरों में मालिश करने से दर्द में राहत मिलती है। नंबर दस, अगर हम लाल मिर्च ज़्यादा खाते हैं तो इससे हमारी आंखों को और दिमाग को नुकसान पहुंचता है। नंबर ग्यारह, यदि खाना खाने के बाद भारीपन महसूस हो रहा है तो पुदीने के पत्तों को पानी में उबालकर पी लें, इससे पेट का भारीपन दूर हो जाता है। नंबर बारह, आंखों में चमक लाने के लिए रात में सोते समय आंखों में काजल लगाएं। नंबर तेरह, एक गिलास दूध में एक चम्मच गाय का घी और मिश्री मिलाकर पीने से शारीरिक, मानसिक व दिमागी कमजोरी दूर होती है और साथ ही जवानी हमेशा बनी रहती है। नंबर चौदह, यूरिक एसिड कम करने के लिए गाजर, चुकंदर और खीरे का जूस बनाकर पिया जा सकता है। इस जूस को बनाने के लिए बराबर मात्रा में तीनों चीज़ों को लेकर पीसें और जूस बना लें। इस जूस को पीने पर शरीर से यूरिक एसिड बाहर होने लगता है। इसे सुबह के समय खाली पेट पिया जा सकता है। यह जूस शरीर को डिटॉक्स करके टॉक्सिन्स को निकालने में असरदार होता है। नंबर पंद्रह, जिन औरतों के बर्तन साफ करने से हाथ खुरदुरे हो जाते हैं तो उन्हें कच्चे दूध में नींबू का रस मिलाकर लगाना चाहिए। इससे उनके हाथ नर्म मुलायम हो जाएंगे और इससे हाथों का कलर भी निखर जाएगा। नंबर सोलह, जो औरतें सर्दियों में सरसों का साग का सेवन करती हैं उनका खून बढ़ता है। नंबर सत्रह, हरा धनिया पीसकर उसका रस निचोड़कर पीने से उल्टी आना बंद हो जाती है। नंबर अठारह, बच्चों की आंखों की देखभाल के लिए बच्चे के जन्म से लेकर चार माह तक के होने तक रात्रि में उसके कमरे में मंद रोशनी रखनी चाहिए। मोबाइल और इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों का बच्चे से दूर रखना चाहिए क्योंकि इनकी हानिकारक किरणों से बच्चे को नुकसान पहुंचता है। नंबर उन्नीस, भिंडी की सब्जी और करेला एक साथ नहीं खाना चाहिए। नंबर बीस, घुटनों में दर्द है तो अखरोट की गिरी खाएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। नंबर इक्कीस, सर्दियों में अक्सर लोगों की इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है जिसकी वजह से उन्हें मौसमी बीमारी जल्दी हो जाती है। ऐसे में इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए आप घी और काली मिर्च का सेवन कर सकते हैं। इन दोनों में मौजूद पोषक तत्व रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। नंबर 22, कान में मैल ज़्यादा जमा हो गया है तो हल्का गुनगुना सरसों के तेल को कान में दो बूंद डालकर छोड़ दे। ऐसा आपको सुबह शाम करना है, मैल खुद ही बाहर निकल जाएगा। नंबर 23, सोने से एक घंटे पहले पानी शरीर को खोए हुए बॉडी लिक्विड को फिर से भरने में मदद कर सकता है, लेकिन ध्यान रखें कि ये एक घंटा पहले पीना चाहिए, ना कि 10 मिनट पहले। नंबर 24, ज़्यादा नंगे पांव चलने से आपके तलवों में ताकत रहती है। नंबर 25, कच्चे अनार का पानी उबालकर बालों में लगाने से बालों का बढ़ना शुरू हो जाता है। नंबर 26, आप जब भी फाउंडेशन लगाएं तो फाउंडेशन में थोड़ा सा नारियल का तेल मिला लें, इससे आपका चेहरा ड्राई नहीं होगा और मेकअप काफ़ी लंबे समय तक टिका रहेगा और ग्लोइंग रहेगा। नंबर 27, खांसी में बलगम के साथ खून आने पर सबसे पहले जांच कराने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा मरीज को इन्फेक्शन आदि से बचाव के लिए फेस मास्क का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर 28, कोई भी फल खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे तेजाब बनता है और सीने में जलन की समस्या हो सकती है। नंबर 29, अगर आपके दांतों में सुराख हो गया है तो कपूर को बारीक पीस लें और उसको उंगली की सहायता से अपने दांतों पर लगाएं और हल्के हाथों से मलें। फिर सुराखों को अच्छे से साफ कर लें। फिर कपूर को सुराखों के नीचे अच्छे से कुछ देर के लिए चबा लें। ऐसा करने से दांतों का दर्द चला जाएगा। नंबर 30, हाथ या पैर में कट लग जाए या छिल जाए तो तुरंत ही शहद लगा लेना चाहिए, क्योंकि शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसकी वजह से इन्फेक्शन का खतरा कम होता है और घाव भी जल्दी भर जाता है। नंबर 31, अगर आप बीमारियों से बचना चाहते हैं तो प्रेशर कुकर, माइक्रोवेव ओवन आदि को कम से कम काम में लाएं। यह वीडियो में बताई गई जानकारी एक सामान्य प्रक्रिया के लिए है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर डॉक्टर से सलाह लेकर ये नियम अपनाएं।